साथियों, जब आजादी के नायकों की बात आती है तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस का नाम हमें गौरव से भर देता है, नई ऊर्जा से भर देता है। आजाद हिंद सरकार के पहले प्रधानमंत्री सुभाष बाबू ने अंडमान की इस धरती को भारत की आजादी की संकल्प भूमि बनाया था। नेताजी के आह्वान पर अंडमान के अनेक वीरों ने देश की आजादी के लिए खुद को समर्पित कर दिया था, जिसके बाद आजाद हिंद फौज ने यहां आजाद आजादी का तिरंगा फहराया था। 30 दिसंबर 1943 की उस ऐतिहासिक घटना को आज 75 वर्ष पूरे हो गए हैं। आज उसी की याद में यहां 150 फीट ऊंचा ध्वज फहराकर हमने अपने इस दिन को देशवासियों की चिर स्मृति में अंकित करने का एक नम्र प्रयास किया है। सौभाग्य से कुछ महीने पहले ही मुझे लाल किले पर भी ऐसा ही अवसर मिला था। तब आजाद हिंद सरकार के 75 वर्ष पूरे हुए थे। भाइयों और बहनों, इतिहास के इस गौरवमयी पल की स्मृति में सिक्का और पोस्टल स्टैंप भी जारी किए गए हैं। इतना ही नहीं, नेताजी समेत आजादी के नायकों की स्मृति अंडमान के कोने-कोने में अमिट रहे, पूरा देश यहां से प्रेरणा लेता रहे, इसके लिए एक महत्वपूर्ण फैसला सरकार ने लिया है। इस समय जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो एक नोटिफिकेशन किया जा रहा है।
और मैं अब आप सबके सामने बड़े गर्व के साथ उस घोषणा को करने जा रहा हूं। अब से रॉस द्वीप को नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप से जाना जाएगा। नील द्वीप को शहीद द्वीप से जाना जाएगा और हैवलॉक द्वीप को Swaraj dweep के नाम से जाना जाएगा। भाइयों और बहनों, नेताजी ने स्वयं भारत भूमि के इस द्वीप समूह पर झंडा फहराकर इसे ब्रिटिश शासन से मुक्त घोषित किया था। इसी दिन उन्होंने भारतीयों की एक बड़ी जनसभा को इसी ग्राउंड में संबोधित किया था, जो अब नेताजी स्टेडियम बन गया है। तब उन्होंने कहा था कि इस इलाके पर अधिकार के साथ ही अंतरिम सरकार की राष्ट्रीय अस्मिता अब सत्यता और वास्तविकता का चोला ओढ़ चुकी है। इस वचन के चार वर्ष बाद ही मां भारती दासता की बेड़ियों से मुक्त हो गई। साथियों, गुलामी के लंबे कालखंड में अगर भारत की एकता को लेकर कोई शक और संदेह पैदा हुआ है तो वो सिर्फ मानसिकता का प्रश्न है, संस्कारों का नहीं। सुभाष बाबू का भी ये मानना था कि हम सभी प्राचीन काल से ही एक हैं। हाँ, गुलामी के समय में इस एकता को छिन्न भिन्न करने का प्रयास जरूर हुआ है। नेताजी का ये दृढ़ विश्वास था कि एक राष्ट्र के रूप में अपनी पहचान पर बल देकर उस मानसिकता को भी बदला जा सकता है।
आज मुझे प्रसन्नता है कि एक भारत श्रेष्ठ भारत के मार्ग पर चलते हुए हम सभी नेताजी की भावनाओं के अनुरूप आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं।